सोहे कोटी मुहा टिका करणा भारत रे आमात्र चालीस लोख्य टिकाने बाप परे भारत आसल करिवा एका बड़ा उपलब थी आउ दिनक अभी तरे भारत चुईंपारे सोहे कोटी टिका करण माईल पुन्ट बुदबार भारत रे कोवीड-19 वैक्सिन डोज वने सुर्थ गोटी चोबन लोखेरे पहुंची सारी थिला से बटे केंद्र स्वास्थिय मंद्री ट्विट करिये ही स्वार्नी मवस्रारे स्वभागी बापाई देशाबासिम को अपेल करी चन्दि जयो मानंक कर वैक्सिनेशन होई नहीं से बाने तुरंत टिका नहीं भारत रही अइतिहासिक स्वन्निम टिका आकरण जात्रारे मिजर जोगदान करी बाग कुपई चन्दि जन्वारी सोलरे भारत रहाराम होई तिला टिका आकरण प्रतमे स्वास्तिय करविंको टिका प्रदान करा जाइतिला अहापरे फेब्रारी दुई तरी करू वैक्सिनेशन पाई सम्मुख भागर जुधाग को जोग्यो घुर्षुना करा जाइतिला ता परे जून एकोईस जन्वारी खरू देशरे आरम होई तिला समस्तन को टिका मागणा टिका आहरे वितर भारत रहात रहा करण को आई एम एफ यवंग विश्वा स्वास्तिय संगत्रन वध्या प्रसंचा करी शारी शारी चन्दे जिवड़े सहाय कोट्टी टिका अकरण को वैतिहासिक करी बा ही है कि देश में पहली बार कि वैक्सिन का प्रडॉक्षन या तो वैक्सिन का डॉमेस्टिक रिसर्च एक दुनिया के साथ हुआ कि पहले यह हुआ करता था दुनिया में वैक्सिन आती थी उसके बाद पांस साल दस साल के बाद इंडिया में आती थी देश में समय पर वैक्सीन के लिए रिसर्च वह और है निया के साथ वैक्सीन आंगो लगातार वैक्सीन प्रोडक्शन के लिए प्रयास किया गी और उसका परिणाम यह आया कि यह महिने में मतलब सप्टेंबर महिने में भारत सरकार को भारती कम्पनियों ने बनाई हुई 26 करोड डोज मिलेगी और वैक्सीनेशन भी लगातार बढ़ रहा है पहले 10 करोड डोज लगाना में हमें 85 डेज लगे थे और पिछले जब 70 से 80 10 करोड डोज हमने 11 दिन में एडिमिस्टर किया अगले महिने में अक्टोबर में हमें 30 करोड से अधिक डोज मिलने की सुंभावना है और उसके आगे और भी डोज और भी प्रोडक्शन बढ़ेगा बायोलोजिकल इवेंस एंड अधर कंपनीज भी मार्केट में आ रही है उसको देखते हुए अगले फौर्थ क्वाटर में हम हमारी जरुयात को पूरी करके अधिक प्रोडक्शन करेंगे ए प्रोडक्शन के तहट हम वैक्सिन मेत्री को भी आगे बढ़ाएंगे फोर्थ क्वार्टर में वेक्सिन मेत्री के तहट हम दुनिया को भी मदद करेंगे और कोवेक्स में भी हमारी जिम्मेवारी निभाएंगे